Hello my YouTube family member, आज हम आप सबके लिए लेकर आए हैं naan की रेसिपी। और आज हम naan तंदूर में नहीं, तवे पे बनाएँगे। तवे पर naan बड़ी आसानी से बन जाते हैं और बहुत ही अच्छे बनते हैं। तो आइए naan बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने 500 ग्राम maida लिया है, दो चम्मच चीनी लिया है, दो चम्मच ghee लिया है और हाफ़ चम्मच namak लिया है और एक छोटी चम्मच से मीठी सोडा लिया है खाने वाला। 300 ग्राम dahi है। सभी को एक साथ डाल देंगे, डाल करके चम्मच से मिक्स करेंगे, चला चला करके। चम्मच से मिक्स करने के बाद चम्मच में जो लग जाती है ना, उसे हाथ से छुड़ा देंगे और इसी में मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद फिर हाथ से इसे नर्म हाथों से धीरे धीरे करके सभी आटा maida को मिक्स करेंगे एकदम पाउडर की तरह। अब गर्म पानी लेंगे और गर्म पानी से dough बनाएँगे। गर्म पानी से dough बनाने से ghee डालें ना तो गिठलियाँ नहीं बनती है। और 10 से 5 मिनट में ये dough अच्छी मुलायम dough बन जाती है। अच्छी मुलायम dough बनाएँगे और हाथ से जब दबाएँगे तो देखेंगे पंच करेंगे ऊपर आ जाती है हल्की सी, समझिए dough हमारी अच्छी बन गई है। अब हाथ में ghee लेंगे और इसे सेट करेंगे ऊपर नीचे लगा करके। और सेट करने के बाद गर्म जगह पर इसे दो से तीन घंटा तक रख देंगे रेस्ट होने के लिए। रेस्ट हो गया है, दो घंटा हो गया। अब naan को हम बनाना शुरू करते हैं। इसे अब मैंने गोल शेप में बनाया है, आप गोल या चौखुट जैसे भी आपकी इच्छा हो वैसे आप बना सकते हैं इसे। और इसे ज़्यादा पतला ना करें, जैसे आप पराठा बनाते हैं ना उसी टाइप से मोटा रखिए। tawa गर्म हो गई है, पानी छींट दिए, अब इस पर naan दे देंगे। पानी छींट करके naan देने से tawa से चिपक जाती है तो नीचे नहीं गिरती है। आप tawa को उलट करके सेकेंगे, अगर पानी नहीं छिड़केंगे ना तो आप उल्टेंगे तो गिर जाएगी, इसलिए पानी छिड़क करके बनाएं। और naan को नीचे से झाँक करके देखेंगे कि अच्छी गोल्डन चिट्टी तक हो रही है। पकाएंगे इसे घुमा घुमा करके tawa, देखिए अच्छी तरह से पक गई है एकदम गोल्डन सुनहरे कलर का। अब इसे सभी naan को एक एक करके इसी तरह से बनाएंगे। जब naan हमारी सारी बन जाए तो मैंने जो ghee रखा हुआ था ना कटोरी में, दो चम्मच डाले हुए थे पहले से और ghee थोड़ी सी रखे हुए थे कटोरी में, उसी कटोरी को लाएंगे। फिर एक लोई लेंगे और लोई के सहायता से सभी naan पे हल्के हल्के हाथों से लगाएंगे इसमें और उलट पुलट करके लगाएंगे सभी naan में। जब तक naan में ghee लगा रहे हैं तब तक अच्छी तरह से सभी naan में लगाएं। और हमारे चैनल को देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ताकि हम जो भी बनाएं आपके पास शेयर करें और आप खाएं और बताएं कैसी है। जब तक हमारी dough फूल रही थी ना दो घंटे में, तब तक मैंने पनीर चिल्ली बनाया है। पनीर चिल्ली के साथ सर्व करेंगे। आप किसी भी ग्रेवी वाली सब्जी के साथ खा सकते हैं। पनीर चिल्ली मैंने पिछले वीडियो में बताया है बनाने के लिए और बनाया भी है, आप वहां जा कर के देख सकते हैं। देखिए सारे चाकू की सहायता से काट दिया था। अब इसे सर्व करेंगे, प्लेट में निकालेंगे पनीर चिल्ली और पनीर चिल्ली naan थोड़ी सी अचार या dahi कुछ भी आप जो पसंद हो उसके साथ में रखें और खाएं।